हेलो दोस्तों, welcome to main point study. आज हम पढ़ने वाले हैं CHAPTER 1 class 9 का। चैप्टर का नाम है THE STORY OF PALAMPUR और उसके हम करने वाले हैं एनसीईआरटी के क्वेश्चन। चैप्टर की वीडियो अपलोड हो चुकी है, एक ही वीडियो के अंदर सारे के सारे मैंने पूरा का पूरा चैप्टर क्लियर कर दिया है और ये भी बता दिया कि उस चैप्टर में किस किस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, तो ये एनसीईआरटी के क्वेश्चन की वीडियो बना रहा हूँ। वैसे मैं उस चैप्टर में जब मैंने चैप्टर की वीडियो बनाई थी तो एनसीईआरटी के भी बहुत सारे क्वेश्चन मैंने चैप्टर के अंदर ही कवर कर दिए थे। ठीक है, तो एक और बात यार, इस चैप्टर के नोट्स चाहिए हो, जब मैंने जो फिर पुरानी वीडियो अपलोड करी है चैप्टर की, उसके अगर नोट्स चाहिए हो तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। ठीक है, तो चलिए आइए एनसीईआरटी के क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि मॉडर्न फार्मिंग मेथड। अब मॉडर्न फार्मिंग का पहले मतलब पता होना चाहिए कि वीडियो देखी होगी तो पता होगा आपको कि मॉडर्न फार्मिंग का मतलब होता है न्यू टेक्नोलॉजी के टूल्स वगैरह यूज़ करके। मॉडर्न फार्मिंग मेथड जैसे ट्रैक्टर का, हाई, हाई यील्ड वैरायटी सीड का, केमिकल का, फर्टिलाइज़र का यूज़ जो होता है वो ज़्यादा इनपुट मांगता है, यानी मॉडर्न फार्मिंग में ज़्यादा इनपुट यूज़ होते हैं देन ट्रेडिशनल फार्मिंग। ठीक है, और ये सारे के सारे जो भी इनपुट होते हैं वो इंडस्ट्री में बनते हैं, फैक्ट्री में बनते हैं। क्या आप इस बात से एग्री करते हो? बिल्कुल, हम मानते हैं कि मॉडर्न फार्मिंग में जो इनपुट लगते हैं वो ट्रेडिशनल फार्मिंग से ज़्यादा लगते हैं। No doubt modern farming require more input than the tradition farming. और हम दूसरी चीज़ ये भी मानते हैं कि जो केमिकल, फर्टिलाइज़र, पेस्टिसाइड, जो भी चीज़ें जो मॉडर्न फार्मिंग में यूज़ होती है वो मैन्युफैक्चर इन इंडस्ट्री होती है। फर्स्ट क्वेश्चन क्लियर हो गया। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं कि how did the spread of electricity help Palampur in farmer in Palampur. मतलब आपको पता ही है कि पालमपुर में इलेक्ट्रिसिटी है, बहुत अच्छी तरीके से है, तो उससे क्या फ़ायदे होते हैं फार्मर को? पहली बात तो इरिगेशन, इरिगेशन पता है ना, फवारे से पानी देना, तो वो फैसिलिटी लोग जो फार्मर है वो यूज़ कर पा रहे हैं। साथ में ट्यूबवेल से पानी भी निकल पा रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी की मदद से। स्मॉल बिजनेस के लिए, यानी अगर कोई हैंडीक्राफ्ट मटके वगैरह का बिजनेस स्टार्ट किया उसने पालमपुर के अंदर, तो उसके लिए भी पानी, इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, साथ में हाउस होल्ड के लिए भी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और फार्मर को ये फ़ायदा हो रहा है। क्या फ़ायदा हो रहा है? इरिगेशन फैसिलिटी, ठीक है, स्मॉल बिजनेस को सस्टेन कर पा रहा है, हाउस होल्ड के लिए इलेक्ट्रिसिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, साथ में ट्यूबवेल यानी कुएं से पानी निकालना भी ईजी हो पा रहा है उनके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is it important to increase the area under the irrigation, यानी इरीगेशन का एरिया इंडिया के अंदर जो क्या होता है, वाटर लॉगिंग हो जाती है, मतलब पानी डाला जाता है खेतों में, बट अब क्या है, इरिगेशन फैसिलिटी यूज़ करी जा रही है, फवारों से पानी डाला जा रहा है। तो क्या आपको लगता है कि जो फवारों से पानी जा, डाला जा रहा है वो हर एरिया, हर एरिया, कंट्री के हर एरिया में होना चाहिए? तो yes, it is important to increase the area under the cultivation because if the country has to increase its production it has to increase the irrigation area. अगर एक कंट्री अपना प्रोडक्शन इंक्रीज करना चाहती है तो अपना इरिगेशन का एरिया भी उसे इंक्रीज करना पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि why are the wages for farm labour in Palampur less than the minimum wage wages. मतलब गवर्नमेंट ने ना तय कर रखा है कि एक दिन का अगर कोई लेबर काम कर रहा है तो उसे कम से कम मिनिमम साठ रुपये तो दो ही दो आप। बट जो PALAMPUR है उसमें ये वाला जो लॉ है ये चलता नहीं है। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो पालम वहाँ पर है ना, PALAMPUR के अंदर बहुत ज़्यादा लोग हैं, ठीक है, बहुत सारे लेबर है, कंपटीशन है लेबर का। तो एक बंदा कहता है मैं सत्तर में करूँगा, दूसरा कहता है मैं साठ में, तीसरा कहता है मैं पचास में, तो चौथा कहता है मैं चालीस में, तो चालीस वाले को चुनते हैं। इसलिए जो मिनिमम वेज रेट का रूल है वहाँ पर फॉलो नहीं हो पाता, ठीक है, यही है, पढ़ लो। The minimum wage of the farmer set by the government sixty है, but the wages of the labour in PALAMPUR less than the minimum wages because there is a heavy competition, बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिशन है among the labour in the PALAMPUR, so they agree to work with lower wages. Next question है कि तीन ऐसे तरीके बताओ या डिफरेंट वेज बताओ जिससे आप एक एरिया में, मान लो आपके पास एक हेक्टेयर का एरिया है, उसमें भी सौ किलो अनाज उगता है, तो उसी सेम लैंड पे आप किसी क्या क्या यूज़ करके प्रोडक्शन इंक्रीज़ कर सकते हो। तो आपके पास तीन ऐसे तरीके हैं जिससे आप सेम, आपको पता है लैंड फिक्स्ड है, ठीक है, तो एक लैंड पे प्रोडक्शन इंक्रीज़ करने के तीन तरीके हैं। क्या क्या तरीके हैं? पहले तो क्या ये देखो, ये नोट्स की फ़ोटो ले रखी है मैंने, जो मैंने नोट्स बनाए थे। पहला है कि मल्टी क्रॉपिंग यूज़ करके। मल्टी क्रॉपिंग का मतलब होता है एक साल में तीन चार फसलें उगाओ। मतलब आपको पता ही है कि अगर मान लो एक साल में आप एक फसल उगा रहे हो और सौ किलो अनाज उगा रहे हो, तो एक साल में दो फसल उगाओ, दो सौ किलो अनाज हो जाएगा खुद ही, तो हो गया ना मल्टी क्रॉपिंग। तो मल्टी क्रॉपिंग एक सॉल्यूशन है जिससे आप प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हो। दूसरा है कि नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, ट्रैक्टर का, टूल्स का, एच ट्रैक्टर का, टूल्स का, इन सारे न्यू इक्विपमेंट का यूज़ करके, न्यू इरिगेशन फैसिलिटी का यूज़ करके आप प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हो। तीसरा पॉइंट है आप हाई यील्ड वैरायटी सीड, यानी ज़्यादा उर्वरकता वाले बीज, बीज का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है how do the medium and how do the medium and the large farmer obtain capital for farming, how it is different from the small farmer. Question ये है कि देखो जो बड़ा फार्मर है या मीडियम फार्मर है वो कैपिटल यानी पैसा कहाँ से लाता है खेती के लिए, फार्मिंग के लिए, और स्मॉल फार्मर से वो कैसे अलग है। देखो जो लार्ज फार्मर है ना उसकी बात करूँ ना, तो वो क्या करता है, अपनी सेविंग वगैरह यूज़ करता है, ठीक है, अपनी सेविंग वगैरह यूज़ करता है फार्मिंग के लिए, पैसे बचा के रखता है और उसी से फार्मिंग करता है। बट स्मॉल फार्मर की बात करें तो उनके पास सेविंग नहीं होती, वो क्या करते हैं, बोरो करते हैं पैसे। किससे बोरो करते हैं? मनी लेंडर से या लार्ज फार्मर से या ऐसे लोगों से जो इनपुट सप्लाई करते हैं, जैसे कि ट्रक ट्रैक्टर बना बनाने वाला, उससे लेते हैं। पर जो इंटरेस्ट रेट होता है वो बहुत हाई होता है स्मॉल फार्मर के केस में, ठीक है, ये प्रॉब्लम आती है स्मॉल फार्मर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ये एक्चुअल में स्टोरी दे रखी है, आपने बुक पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि जो सविता है वो क्या करती है, लोन लेती है तेजपाल से। सविता एक स्मॉल लेबर, स्मॉल वर्कर है, ठीक है, स्मॉल फार्मर है। तेजपाल की बात करूँ तो बिग फार्मर है वो, ठीक है। सविता को कैलकुलेट करती है कि उसके पास इक्विपमेंट वगैरह तो हैं, बट उसे थोड़े पैसे की भी ज़रूरत है, तीन हज़ार रुपये की ज़रूरत है, और वो तेजपाल से लेती है। तेजपाल कहता है ठीक है मैं दे दूंगा, बट चौबीस परसेंट इंटरेस्ट लूँगा, ठीक है, फॉर चार मंथ। चौबीस परसेंट बहुत होता है दोस्त।
तो और साथ में ये भी है कि आपको मेरे फार्म पे फार्मिंग करनी पड़ेगी, ये बोलता है तेजपाल सविता को। सविता मान जाती है। क्यों मान जाती है? उसे पता है कि पैंतीस रुपये बहुत कम है, मतलब वो फार्म पे काम करने के पैंतीस रुपये दे रहा है पर डे के, जो कि बहुत कम है। बट सविता मान जाती है क्योंकि उसके पास और कोई तरीका नहीं है और लोन मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है स्मॉल फार्मर को, ठीक है। अब क्या उसके पास कोई दूसरा तरीका, और if she could loan from the bank a lower, क्या वो जो अगर वो बैंक से लोन लेती तो क्या उसे इतना ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ता? नहीं, उसे नहीं देना पड़ता। जो yes the Savita condition would have different, Savita की कंडीशन अलग होती है अगर वो बैंक से लेती लोन, बैंक में जो इंटरेस्ट होता है वो बहुत ही कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं क्योंकि ये पहले दे रखा था। तो चलो, describe the work of the farmer with the एक हेक्टेयर लैंड। वन हेक्टेयर लैंड पे एक फार्मर क्या क्या कर सकता है? वो क्या कर सकता है, जैसे छोटा फार्मर होता है उसके पास पैसा नहीं होता तो वो क्या कर सकता है, ट्रेडिशनल सीड का यूज़ करके एनिमल यानी ट्रैक्टर वगैरह की जगह वही गाय पे वो बांध दो, भैंस पे या उस पर जो होता है ना हल, हल लगा दो, लेस लेबर और लेस मशीनरी का यूज़ करके, लेस केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ करके, मैन्योर का ज़्यादा यूज़ करके, हाथों से पानी छिड़क के खेती कर सकता है। यही कर सकता है एक हेक्टेयर लैंड पे एक फार्मर, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। चलो ये वाला पढ़ लेते हैं पहले, फिर चलो कोई दिक्कत नहीं, यही पढ़ लेते हैं। What can be done so more, okay सबसे पहले तो क्वेश्चन आपको एक एग्जाम में आएगा, ध्यान, चलो ऊपर वाला ही करते हैं क्योंकि <laughs> इससे ज़्यादा मिलता है, I am really sorry. तो what are the non farm production, what are the non farming production activity taking place in the region, यानी आप क्वेश्चन ये है कि PALAMPUR में नॉन फार्मिंग एक्टिविटी कौन कौन सी है, मतलब लोग फार्मिंग के अलावा क्या करते हैं। तो डेयरी कर, डेयरी चलाते हैं, कंप्यूटर सेंटर है, शॉपकीपिंग है, ट्रांसपोर्ट सर्विस है और स्मॉल मैन्युफैक्चर एटसेट्रा है, ठीक है। ये सारी की सारी चीज़ें करता है PALAMPUR में। क्वेश्चन आता है बार बार एग्जाम में, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और वो इलेक्ट्रिसिटी वाला भी आता है, इंपॉर्टेंट है, और वो लैंड, सेम लैंड पे प्रोडक्शन इंक्रीज करने का तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो ये क्वेश्चन है व्हाट कैन बी डन, मतलब हम ऐसी क्या चीज़ें कर सकते हैं जिससे नॉन फार्मिंग एक्टिविटी भी विलेज में अ, फैले, मतलब ज़्यादातर लोग फार्मिंग छोड़ के डेयरी वगैरह या कंप्यूटर सेंटर, शॉपकीपिंग वगैरह करें। तो उसके लिए सबसे पहले तो the villager must, must to be, must be made aware for the non farming activity, मतलब उनको पहले बताना चाहिए कि नॉन फार्मिंग एक्टिविटी के बारे में और उनके बेनिफिट के बारे में बताना चाहिए और उनको समझाना चाहिए कि आप कैसे कर सकते हो, ठीक है। The villager who have impression that they can earn only farming, but बहुत सारे लोगों को या विलेजर्स को लगता है कि वो सिर्फ फार्मिंग से ही अर्न कर सकते हैं, तो उनको एक प्रॉपर गाइडेंस देनी चाहिए कि वो कैसे दूसरी एक्टिविटी से भी पैसा कमा सकते हैं, नॉन फार्मिंग एक्टिविटी से भी पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना। बाकी नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालूंगा। एंड तब तक के लिए thank you so much. Instagram Facebook का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो उसको फॉलो करना मत भूलना। न्यू चैनल का भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो उसको भी आप सब्सक्राइब करना। नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, बाय बाय।